भारती सम्विधान की उद्देशिका में दिये गय मूल्य वा आदर्श हमारा सम्विधान एक संचिप्त उद्देशिका से शुरू होता है संचिप्त होने पर भी या अत्यंत महत्वपून है सम्विधान सभा के तीसरे अधिवेशन में 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तूत किया जो अन्ततह 26 नवंबर 1949 को पारित हुआ 3 जन्वरी 1977 को इसका संचोधन किया गया जिसमें कुछ महत्वपून विचार जोडे गये सम्विधान की उद्देशिका हम भारत के लोग भारत को एक संपूर प्रभूत्व संपन समाजवादी, पंथ निर्पेक्ष, लोगतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को समाजिक, आर्थिक और राजन्यतिक ज्याय, विचार, अभिवेक्ति, विश्वास, धर्म और उपास्ना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राश्ट्र की एक्ता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए द्रुण संकल्प होकर अपनी इस सम्विधान सभा में आज तारीक 26 नवंबर 1999 इस्वी मिती मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी समवत 2006 विक्रमी को एतत द्वारा इस सम्विधान को अंगिकृत अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं इस उद्देशिका के महत्तु पर टिपणी करते हुए पंडित जवाहालाल नहरू ने कहा था प्रस्तावना होते हुए भी यह प्रस्तावना से बहुत अधिक है यह एक घोशना पत्र है यह एक ध्रुन निश्चय है यह एक प्रतिग्या और दाईत्व है और हमें विश्वास है कि यह एक वरत है यह प्रस्ताव कुछ शब्दों में विश्व को बताना चाहता है कि हमने इतने दिनों किस बात के अभिलाशा रखी, हमारा स्वपन क्या था? यानि कि इन शब्दों में हमारे राष्ट्री आंदोलन के उद्देश, हमारे देश के लोग आगे क्या प्राप्त करने के लिए प्रयास करेंगे, तथा हम किस तरह का राष्ट्र और राज्य स्थापित करना चाहते हैं, यह सब इसमें कहा गया है मुल्य एवं आदर्ज की सरकार सहित भारत के विभिन सामाजिक वर राज्यनेतिक आंदोलनों की भावनाय थी इसमें रूसी क्रांती से आर्थिक समानता वा न्याय, फ्रांसीसी क्रांती से स्वतंतरता, समानता और बंधुत्व तथा अमेरिकी क्रांती से राजन्यतिक न्याय स्वतंतरता वा व्यक्तित्व स्वतंतरता के साथ मानव गरिमा का भाव लिया गया है हम भारत के लोग इस सम्विधान को अंगिकृत, अधिनियमित और आत्मारपित करते हैं यह वाक्यांश वी दप्यूपिल ओफ इंडिया समस्त भारत के स्वतंत्र नागरिकों का प्रतिनिधित्व करता है हमें यह सम्विधान किसी राजा, सरकार या विदेशी शासक ने नहीं दिया है वरन समस्त भारत की जनता ने मिलकर अपने आपके लिए बनाया है अतह जनता ही इस देश की सर्वोच शक्ती है यह वाक्यांश तीन अर्थ स्पष्ट करता है पहला, सम्विधान के द्वारा हम भारत के लोगों के लोगतंत्र की इस्थापना करते हैं दूसरा, सम्विधान के रशनाकार जनता और जनता के प्रतिनिधी हैं और यह सम्विधान जनता के इक्षा का परिणाम है तीसरा लोकतंत्र और सम्विधान की अंतिम संप्रभुत्व शक्ति भारत की जंता में नहीं थैं प्रभुत्व संपन्न या किसी बाहि शक्ति जैसे कोई दूसरा देश से स्वतंत्र वा सर्वोच शक्ति है देश के अंदर भी समप्रभुत्व युक्त राज्य के निर्णे सर्वो परी होते हैं क्योंकि यह माना जाता है कि उसके पीछे देश के सभी निवासियों की सहमती है विदेश निती हो या आंतरिक निती जनता का राज्य स्वन्यंत्रित एवं स्वतंत्र है उनके उपर अन्य कोई शक्ती हस्तक शेप नहीं कर सकती क्योंकि भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्य राज्य है यह कथन महत्वपूर था क्योंकि भारत अंग्रेजों की हुकूमत से आजाद हो रहा था समाजवादी यह अवधारना 1977 में जोड़ी गई थी इसका आश्य है कि भारत अपने समस्त नागरिकों के बीच सभी प्रकार की समाजिक वा आर्थिक असमानताओं को दूर करने का प्रयास करेगा और सभी संसाधुनों का उप्योग सारवजनिक हित में किया जाएगा ना कि किसी के निजी हित में